चोपडा एजुकिसन यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपडा आपका हार्देक स्वागत करता हूँ दोस्तो लंबे समय के इंतजार के बाद में वेटनरी का रजिस्टेशन फॉर्म स्टार्ट हो गया है तो इसकी वेबसाइट पहले AIPVT.VCI.NIC.IN हुआ करती थी इस साल से यह VCI.NIC.IN है तो जैसे ही इसकी वेबसाइट में हम विजिट करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस हमें दिखाई देता है तो सबसे पहले हम इसका एक बार इनफॉर्मेशन ब्राउचर डाउनलोड करके देख लेते हैं डाउनलोड सेक्शन में आपको इनफॉर्मेशन ब्लेटीन मिल जाएगा तो जैसे ही इसका इनफॉर्मेशन ब्लेटीन डाउनलोड करते हैं तो इसमें कोर्स का डूरेशन दिखाया गया है यह साड़े-पांच साल का कोर्स है इंटर्नशिप के साथ में इसके बाद में 607 टोटल नंबर ओप सीट से इसमें 15 परसेंट आल इंडिया कोटा के लिए इलिजिबिलिटी की बात करें तो इसमें इंडियन नेशनल होना चाहिए इसके बाद में इसमें एज क्रेटेरिया भी है इसमें minimum as 17 years होनी चाहिए और maximum as 25 years 31st December 2020 को होनी चाहिए इसके साथ में SC-ST के कंडिडेट को 5 साल की चूट है OBC कंडिडेट को 3 साल की चूट है और PS कंडिडेट को 10 years की चूट है इसमें इसके बाद में जब इसकी registration की fees की बात करें हम तो registration की fees इसकी general category के लिए 1000 रूपीज है 900 रूपीज है EWS और OBC कंडिडेट के लिए और 500 रूपीज है SC-ST, PWD, PS कंडिडेट के लिए इसमें ये दोनु मोड है online registration fees deposit कर सकते हैं और offline registration fees भी आप payment कर सकते हैं इसका इसके बाद में इसमें मोपर रूप के लिए eligibility की condition दी गई है मोपर रूप में जिन candidate ने first round में registration नहीं किया है वो मोपर रूप में face registration कर सकते हैं और वो मोपर रूप में participate कर सकते हैं ऐसे candidate जिनको first और second round में seat नहीं मिली है वो मोपर रूप में participate कर सकते हैं इसमें एक condition और दी गई है मोपर रूप में security fees deposit करनी होती है जो general category के लिए 10,000 रूपीज है इसके बाद में general और OBC के लिए 10,000 रूपीज है EWS, OCI और PIO के लिए भी 10,000 है इसके बाद में जो SC, ST, PS कंडिडेट हैं उनके लिए 5,000 रूपीज आपको मोपर में security fees deposit करनी होगी अब counseling के लिए जिन जिन documents की जरुत होती है वो documents आप इसमें एक बार check कर ले इसमें जो seat allotment की copy की जरुत पड़ेगे आपको जब आप college में admission लेने के लिए जाएंगे अगर आपको seat allot हो जाती है तो इसकी website से allotment later available होगा इसके बाद need का admit card इसके बाद में result की copy जो ring card है इसके बाद आधार या फिर रासन कार्ड जो भी ID proof है उसकी एक copy date of birth का certificate जो 10th की mark sheet में होता है वो proof होना चाहिए इसमें इसके बाद में secondary 10 plus 2 की mark sheet होनी चाहिए इसमें इसके अलावा फिर इसमें आप को चीए character certificate जो school और last college से issue हुआ होता है जिसको conduct certificate भी कहा जाता है च्छे passport size की photograph जो neat का application form फिल करते से मैं upload की थी वो photograph आपको required होगी इसमें इसके अलावा अगर आप SC, ST, OBC, EWS कैटेगरी से belong करते हैं तो उनका आपको certificate चीए इसमें certificate का performa इसमें already दे रखा है या फिर आपके state government ने या central government ने जो भी performa issue किया है उसके मताबिक आप ये तयार कर सकते हैं इसके बाद में अगर आपको कोई problem आती है तो आप इस help line नमर पर बात कर सकते हैं अभी मैं इसका आपको schedule बता देता हूँ first round का schedule जो है वो application form है वो second january से start हो जाएंगे 10th january तक रहेंगे ये मैं आपको यहाँ एक चीज और बता देता हूँ कि इसमें first round में ही registration होते हैं second round में phrase registration नहीं होता है इसके बाद mop up round में phrase registration होता है तो इसमें जो registration होगा और 24 फिल और locking की जो facility होगी वो 10th january 2021 तक होगी इसके बाद में हम payment registration fees online की बात करें तो आपको registration fees जो online deposit करने होगी वो भी 10th january तक ही करनी होगी इसके बाद में हम बात करें seat allotment की तो processing 11th से 13th january 2021 तक होगा और result announce हो जाएगा 14th january 2021 को इसके बाद reporting time first round के लिए मिलेगा 15th से 20 january 2021 साम 5 बजे तक इसके बाद second round के लिए जो seat vacant रहेंगी उनका publication हो जाएगा 25th january साम 6 बजे इसके बाद में processing होगा अगलोट मेंट का 27 और 28 january को इसके बाद result आजाएगा 29 january साम 6 बजे बाद में इसके बाद जो second round का reporting time होगा वो एक फरवरी से 5 फरवरी साम 5 बजे तक होगा इसमें अब जो mop up round के लिए इसमें schedule है वो seat matrix आएगा इसमें 9 फरवरी 21 साम 6 बजे बाद अब registration जो होगे उसके बाद में जो payment होगा ये 20,000 और 10,000 रुपीज का वो होगा इसमें 10 से 11 फरवरी 21 साम 5 बजे तक होगा इसमें और 11 फरवरी यानि 10 से 11 फरवरी साम 5 बजे तक होगा इसके बाद में रजल्ट आ जाएगा 15 फरवरी 21 को इसके बाद में जो reporting टाइम होगा वो 16 से 22 फरवरी तक होगा इसमें इसमें बाकी जो condition है वो दे रखिये हैं इसके बाद जो seat matrix देखे हम तो इसमें total 607 seat से यो आर की 441 seat है यो आर पी एज की 23 seat से OBC की 4 seat है SC की 86 seat है SC PS की 4 seat है ST की 43 seat है ST PS की 2 seat है EWS की 4 seat है पुरकार से total 607 seat है ये इसमें nodal officer की list दे रखिये हरे college wise तो अगर आपको कोई problem होती है तो nodal officer से आप बात कर सकते हैं phone से या फिर email से अब इसमें registration कैसे करना है तो इसमें new registration पर आपको click करना है new registration पर click करने के बाद need role number need registration या फिर application number candidate name mother name date of birth mobile number email ID इसके बाद English, Physics, Chemistry, Biology के अपने marks, obtain marks और maximum marks फिल करने हैं इसके बाद जो नीचे security question है वो फिल करना है और submit करना है तो जैसे ही आप submit करोगे इस परकार का candidate agreement आएगा I agree पर click करना है और click here to proceed पर click कर देना है आपको तो जैसे ही इस पर आप click करेंगे mailing address देना है आपने इसके बाद में यहाँ एक password चूज करना है और confirm password डालके आपने आगे submit करना है यहाँ security question भी आपको एक select करना है उसका answer देना है उसके बाद में यहाँ आपका registration हो जाएगा confirm registration पर आपने click करना है जैसे ही confirm registration पर click करेंगे आपका registration complete हो जाएगा यहाँ पर login का option मिलेगा लेकिन अभी यहाँ login enabled नहीं हो रखा है यहाँ candidate login का एक option मिलेगा new user registration के नीचे अभी वो option दिया नहीं गया है यह option जल्दी ही दे दिया जाएगा इसके बाद हम इसकी fees online भी payment कर सकते हैं इसमें अभी यह proper काम नहीं कर रहा है तो जैसे ही यह काम करने लगे अभी 10 तारीक तक के लिए कापी time है तब आप इसमें registration कर सकते हैं इसके बाद में मैं आपको बताऊं कि जो आपको college fill करनी है वो किस क्रम में college fill करनी है तो आप यह देख रहे हैं टोप में अपने UP merit का college fill करना है इसके बाद बिकानेर, हिसार, लुधियाना, मतुरा तो इस परकार से आप यह college fill कर सकते हैं seniority के अनुसार टोप से lowest के करम में आप इसको जूम करके देख ले कौन सी college किस करम में fill करना है इसके बाद college fill करते समय आप इसमें fees का ख्याल रखें इसमें जो fees है इसमें कुछ सी college private college भी हैं teacher college private college हैं जिनकी fees कापी ज़्यादा है तो आप उसका ख्याल रखें कहीं वो इस परकार की college आप इसमें fill ना करें तो इस परकार से ये वेटनरी के registration के बारे में जानकारी थी counseling के बारे में जानकारी थी आप इसकी counseling के लिए apply कर सकते हैं first round के लिए मैं फिर से बता देता हूँ कि इसमें registration first round में होता है second round में registration नहीं होता है तो दोस्तों ये जानकारी थी इसके बारे में वेटनरी के बारे में आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon प्रेस करें वीडियो को like वह ज़दा ज़दा शेर करें मिलते हैं नए जानकारी के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिन